हेलो एवरीवन, अस्सलाम वालेकुम, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज हम एक ऐसी बर्फ़ी बनाने जा रहे हैं जिसमें जो आप बनाकर खाएँगे तो उससे थकान, सर दर्द, बदन दर्द और खून की कमी दूर हो जाएगी। ये एक ऐसी अच्छी बर्फ़ी है। तो यहाँ पर हमने ले लिया है ये कच्चा गोला। तो कच्चा गोला हमने यहाँ पर दो लिए हैं और इनको हमने तोड़ने के बाद चार से पाँच दिन फ्रीज में रख दिया था। तो ये इस तरह से हो गया है जिससे कि ये ना तो कच्चा रहा और ना ही ये पक्का, बहुत ही अच्छा टेस्ट में हो गया है। इसके बाद हमने कुछ मेवा ली है। यहाँ पर अखरोट, चिरौंजी, बादाम, काजू, किशमिश और ये कुछ मिक्स बीज लिए हैं। ये आपको मार्केट में बहुत ही ईज़िली मिल जाएँगे। इसमें कुछ ये काली मुनक्का है और सूरजमुखी के बीज हैं और पम्पकिन ग्रीन सीड जो होते हैं वो हैं। तो यहाँ पर हमने ये सब 50-50 ग्राम ले लिए हैं। और यहाँ पर लिया है एक मिक्सी का जार। इसमें इस तरह से हम ये छोटे-छोटे पीस करके इसके नारियल के डाल देंगे। एक अच्छा नारियल बहुत ही फ़ायदेमंद होता है, अगर आप इसको डेली खाएं तो बहुत ही ज़्यादा फ़ायदा करता है। तो इसका अगर आप पानी भी पिएँ तो ये तब भी बहुत ज़्यादा फ़ायदा करता है। तो यहाँ पर इस तरह से हमने ये कच्चे नारियल को ग्राइंड कर लिया है। आप चाहे तो इसको कद्दूकस भी कर सकते हैं। तो यहाँ पर हमने ले लिया है एक कढ़ाई और इसमें डाल देंगे देसी घी। वन टेबल स्पून हमने भरकर देसी घी डाल दिया है और इसमें अब हम ये जो ड्राई फ्रूट्स हैं ये डालकर इनको थोड़ा थोड़ा सा फ्राई करेंगे। तो यहाँ पर हम डाल देंगे पहले बादाम, फिर इसमें ही डाल देंगे काजू और इनको दो मिनट रोस्ट कर लेंगे बहुत ही लाइट। और फिर इसमें ही डाल देंगे जो हमने बीज लिए हैं, सूरजमुखी और पम्पकिन सीड। यहाँ पर ये डाल देंगे अखरोट। इनको डालते जाना है और चलाते जाना है। मीडियम लो फ्लेम पर ही इनको करें, चलाएं, नहीं तो ये जल भी जाते हैं। और फिर इसमें डाल दी हमने चिरौंजी। इनको लगभग बस थोड़ा सा कलर चेंज करने तक ही इनको पकाना है। इसमें डाल देंगे ये किशमिश। किशमिश जो है ये खून बनाने में बहुत ज़्यादा कारगर है। अगर आप ऐसे भी किशमिश खाते हैं, सुबह को भिगो कर रख दें रात को और सुबह में खाएं तो ये खून बनाने में बहुत ही ज़्यादा मदद करती है। ये सारे जो हमने ड्राई फ्रूट्स लिए हैं ये बहुत ही ज़्यादा हेल्पफुल हैं एनर्जी देने में, सर दर्द कम करने में, मतलब जो जिनके बदन में बहुत ज़्यादा दर्द रहता है उनके लिए बहुत ही ज़्यादा फ़ायदेमंद हैं ये सब चीज़ें। तो यहाँ पर हमने वन टेबल स्पून घी और डाला है, देसी घी, और उसमें डाल दिया है ये नारियल, कच्चा नारियल। इसको थोड़ा सा कलर चेंज करने तक इसको मीडियम लो फ्लेम पर ही पका लेंगे।
और यहाँ ये ड्राई फ्रूट्स ठंडे हो चुके हैं। अब इसको हम मिक्सी के जार में डालकर थोड़ा सा दरदरा सा ग्राइंड कर लेंगे। बस इतना ही ग्राइंड करें, ज़्यादा बिल्कुल महीन पेस्ट नहीं बनाएँ इसका, नहीं तो फिर ये अच्छा नहीं लगेगा। और जब मुँह में ये चीज़ें आती हैं तो बहुत ज़्यादा टेस्ट इनका बहुत अच्छा लगता है। तो यहाँ पर नारियल भी अच्छे से भुन चुका है। फिर इसमें हम ये डाल देंगे ड्राई फ्रूट्स। आप एक बार इस तरह से बनाकर खाइएगा, आपको इंशाल्लाह ये इसके खाने से जो बहुत आप में कमज़ोरी है, थकान है, वो सब दूर हो जाएगी। इस तरह से इसको मिक्स कर दें। फिर यहाँ पर हमने एक पैन लिया है और इसमें डाल दिया है एक कप मलाई का दूध, ऊपर से जो मलाई उतरती है, और इसमें डाल देंगे जब ये थोड़ा सा गर्म हो जाए, इसमें डाल देंगे ये पिसी हुई जो पिसी हुई मिश्री डाली है हमने यहाँ पर। ये आपको आराम से बाज़ार में मिल जाती है, ये नुकसान भी नहीं देती। इस वजह से हमने यहाँ पर पहले ही इसको पीस के रख लिया था, जिससे टाइम ख़राब ना हो और दिखाने में बहुत ज़्यादा टाइम लग जाता है। इस वजह से हमने इसको पहले ही पाउडर बना के रख लिया था। जब ये अच्छे से घुल मिल जाए तब इसमें ये डाल देंगे जो हमने नारियल और ड्राई फ्रूट्स डाले थे, और इसमें डाल देंगे हाफ टेबल स्पून इलायची का पाउडर, छोटी इलायची का पाउडर। छोटी इलायची भी बहुत ज़्यादा फ़ायदेमंद है और ये खुशबू भी बहुत अच्छी देती है, तो इस वजह से इसमें हमने ये डाला है। और फिर इसको अच्छे से, बहुत अच्छे से मिक्स करते जाएंगे और पकाते जाएंगे। बस ये इतना ध्यान रखना है आपको कि ये नीचे लगे नहीं। अगर आप चाहें तो इसके लड्डू भी बना सकते हैं और बर्फ़ी भी बना सकते हैं। तो यहाँ पर हम इसकी बर्फ़ी बनाएंगे। और इसको अच्छे से आठ से दस मिनट पका लेंगे और ये देखेंगे कि इसमें जो, इसमें आठ से दस मिनट इसको पका लेंगे तो ये आराम से बर्फ़ी जम जाएगी। आप ये देख सकते हैं आपस में ये अच्छे से मिलते चले जा रहे हैं। इसमें जो दूध का, अगर इसमें लिक्विड लग रहा है आपको तो इसको और खुश्क कर लेंगे, जिससे कि बर्फ़ी जमने में कोई परेशानी नहीं हो। और थोड़ा बहुत रह भी जाता है तो उससे बहुत अच्छी बन जाती है। आप इसकी जो, इसको जो है आप फ्रीज़ में पंद्रह से बीस दिन आराम से रख सकते हैं और सुबह शाम इसको खाएं दूध के साथ, तो ये आपको बहुत ज़्यादा फ़ायदा करेगी। ये बहुत फ़ायदेमंद है। बस इसको इसी तरह से पकाते चले जाएं।
फ्रेंड्स, आपको याद दिला दें, अगर आपको हमारी रेसिपी पसंद आती है और आप हमारे चैनल पर नए आए हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब ज़रूर कर दें और हमारी रेसिपी को लाइक और शेयर ज़रूर कर दें। बेल आइकन को प्रेस कर दें जिससे कि हमारी रेसिपी का नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे। बस यहाँ पर ये अच्छे से पक चुकी है। बस अब ये यहाँ पर पक चुका है और इसको हमने गैस की फ्लेम बंद कर दी है। यहाँ एक ले ली है हमने थाली, इस पे लगा देंगे देसी घी, इसको इसे ग्रीस कर देंगे अच्छे से, जिससे कि ये निकलने में आसानी रहे। और फिर इसमें डाल देंगे नारियल और इसको अच्छे से सब डालकर इसको फैला देंगे। ये आपकी मर्ज़ी है कि आप कितना मोटा, कितने पतले बर्फ़ी पसंद करते हैं, ये आप अपनी चॉइस से इसको जितना बड़े बर्तन में फैलाना चाहें फैला सकते हैं। और इस तरह से इसको स्पैचुला या चम्मच की हेल्प से बिल्कुल इकसार कर देंगे और यहाँ पर रख देंगे इसको एक से डेढ़ घंटे के लिए रूम टेम्परेचर पर। अगर आपको जल्दी है तो आप इसको फ्रीज़ में भी रख सकते हैं जब ये ठंडी हो जाए। और इस तरह से फिर जब ये ठंडी हो जाए और सेट हो जाए तब इसके इस तरह से हम पीस बना लेंगे, जैसे भी आप बनाना चाहें। अगर आप इस जगह मतलब इसको जमाने के जमाना नहीं चाहते तो आप इसको इसके लड्डू भी बना सकते हैं। लड्डू तो बहुत आसानी से बन जाते हैं इस तरह से। ये देखिएगा, मैं आपको दिखाती हूँ ये कितनी आसानी से जम चुका है और ये खाने में बहुत ही ज़्यादा लजीज और टेस्टी बनकर तैयार होता है। ये देखिएगा इसका टेक्सचर, देखने से ही मुँह में पानी आ रहा है। देखने में जितनी ज़्यादा टेस्टी लगती है उतनी ही खाने में ज़्यादा टेस्टी है और ये बहुत ही ज़्यादा फ़ायदेमंद है। अल्लाह हाफिज़।